हेलो दोस्तों, welcome back of another video. तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे थंब रूल्स के बारे में कि आपने आपके सभी के ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि सर हमें थंब रूल्स के बारे में बताइए कि ब्रिक मेसनरी है, हम साइड पे मेजन लगे हुए हैं, मिस्त्री लगे हुए हैं, लेबर भी लगी हुई है कि हमें का ये कैसे पता करेंगे कि घाटा हुआ है या नफ़ा हुआ है, या फिर हम कैसे जानेंगे कि एक मिस्त्री कितनी चुनाई कर सकता है। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। नए यहाँ तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब और बेल को प्रेस कर दीजिए, इसी आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तब तक वीडियो को लाइक कर ले। हम चलते हैं आगे, थंब रूल्स के बारे में जानते हैं कि सबसे पहले आपने देखा होगा कि साइट पर्पज़ के लिए देखिए आपके जो रेट चल रहे हैं सात सौ पाँच सौ रुपये हैं। मैं दिल्ली से बिलोंग करता हूँ, तो दिल्ली से बिलोंग करने के यहाँ पे जो रेट आपके मेशन के है आपका सात सौ पर Day है। पर Day का मतलब आपका पर Day मीन्स आठ आवर्स, ठीक है। और जबकि यहाँ पे जो लेबर है, लेबर ले रही है आपकी पाँच सौ रुपये, कहीं पे पाँच सौ है, कहीं पे आपका साढ़े चार सौ भी होगा, हो सकता है आपका, ठीक है। तो वो भी आपका पर Day कितना होगा, आठ घंटा। तो एक बिल्डर के पास में, कॉन्ट्रैक्टर के पास में जो रेट ऑलमोस्ट होते हैं थोड़ा कम होते हैं। एक कंपनी के अंदर में थोड़ा से भी ज़्यादा कम होते हैं। मतलब एक जो बिल्डर होता है, जो सॉरी एक ठेकेदार जो होता है, लेबर ठेकेदार होता है, वो काम ज़्यादा लेता है, तो उसके बेस पे जो रेट होते हैं वो थोड़ा ज़्यादा होते हैं। तो एक जो एक ठेकेदार के पास में जो लेबर है, एक ठेकेदार के पास में है आपके पास लेबर है छः सौ रुपया, जो हमारे साइड पे ऑलमोस्ट छः सौ ले रही है लेबर। और लेबर का जो रेट है वो है चार सौ, ठीक है। डिपेंड करता है दोनों पे, जैसे कुली है या फिर बेलदार है, तो कुली लेती है आपको साढ़े तीन सौ, और, और जो बेलदार होता है वो लेता है चार सौ रुपया, ठीक है। तो ब्रिक वर्क करने के लिए जो रेट लगता है वो लगता है आपका छः सौ, मतलब आपकी साइड पर वो उससे कैलकुलेट कर सकते हो। चलो मैं आपको थोड़ा वो कंफ्यूज आपके लिए कर देता हूँ दूसरा। तो एक साइड पर आपको ले रहा है मेजन, तो एक मेसन ले रहा है आपको पाँच सौ रुपया, ठीक है। एक मिस्त्री पाँच सौ रुपये ले रहा है, और एक आपका बेलदार है, तो एक बेलदार ले रहा है आपको चार सौ रुपया, और कुली कुली ले रही है साढ़े तीन सौ रुपया, ठीक है। तो मैं इससे थोड़ा कैलकुलेट करता हूँ। ये ज़्यादातर स्टैंडर्ड है, सबसे ज़्यादा साइड पे आपके ठेकेदार के ऊपर या फिर साइड पे यही रेट होगा, तो इस रेट से आप निकाल सकते हो या फिर इस रेट से ऐसे निकाल सकते हो। चलो मैं इससे निकाल देता हूँ। तो वाल मतलब एक मिस्त्री के साथ में जो लेबर लगती है, ये दो लेबर लगती है, एक बेलदार लगता है या कुली लगती है, या फिर दो ही बेलदार, कुछ साइड पे साइड पे ना हो, शायद एक कुली ना हो तो बेलदार भी चल जाता है, ज़्यादातर ठेकेदार के पास में होती है कुली। तो पाँच सौ, चार सौ, नौ सौ, नौ सौ प्लस तीन सौ, नौ तीन बारह सौ पचास, तो यहाँ पे हो जाते हैं आपके बारह सौ पचास। और यहाँ पे हो जाते हैं दो लेबर लगती है आपके पास दो, तो लेबर यहाँ पे एक एक्स्ट्रा वो लगती है चार सौ, तो छः चार दस, दस चार फोर्टीन, तो यहाँ पे लगता है आपके फोर्टीन। और जबकि यहाँ पे लेबर चौक से काम करवाएंगे तो ज़्यादातर ये चौक का काम है, तो एक और लेबर लगती है, तो कम से कम Brick Masonry के ऊपर लगता है, हमें ध्यान रखना जो Brick Masonry होती है तो वहाँ पे लगते हैं दो बेलदार, और जबकि प्लास्टर करते हो तो वहाँ पे एक बेलदार ही काफ़ी रहता है। एक बार मसाला बनाया, मोटर बनाया, तो उसके बाद आपको बेसन को देता रहता है, तो वो भी उसके बाद हो जाता है पाँच सौ रुपया। तो इसका जो रेट हुआ सात पाँच बारह, बारह पाँच सत्रह, तो इन दोनों में काफ़ी डिफरेंस हो गया। अब तो ठेकेदार तो लेबर को वो लेबर ठेकेदार तो वही रखेगा जिसके पास लेबर कम हो, ठीक है। तो इतना हो गया है। तो मैं पहले कैलकुलेशन करके बताऊंगा जिससे कि आपका जो ठेकेदार होता है, लेबर ठेकेदार होता है, वो कैलकुलेशन निकाल सके, या फिर इसी तरह से एक थंब रूल भी निकाल सकता है कि थंब रूल निकालने के लिए अगर एक बिल्डर के या फिर कंपनी निकालती है तो उसको पहले लेबर रेट निकालना पड़ेगा, उसके बाद फिर क्यूरी की जो टाइमिंग होता है, जो पानी चार्जेस होता है वो निकालना होता है, फिर टेन परसेंट प्रॉफिट चार्जेस होता है, काफ़ी लंबा मैटर हो जाता है। तो हम इसमें जान लेंगे ठेकेदार के अकॉर्डिंग सबसे सबसे बेटर हम ये जान लेंगे। तो इसमें हमारे पास है बारह पाँच सौ, मतलब बारह पचास रुपया, बारह सौ पचास। तो ये रेट हमें अब ये देखना है कि बारह पचास रुपया अगर रेट है लेबर का तो कितना स्क्वायर फीट वो चुनाई कर सकती है, मतलब कितना फ़ायदा जब कितना प्रॉफिट वो निकाल सकती है। देखिए अब इसमें जानेंगे बारह सौ पचास, तो अब जानेंगे कि ठेक रेट के बारे में कि रेट एक तो आपका लिया है पंद्रह रुपया पर स्क्वायर फीट, ठीक है। एक तो रेट जैसे कि डील करता है, जो भी रेट एक ठेकेदार होता है, बिल्डर होता है, वो भी एक कंपनी से या फिर किसी बिल्ड कम कंपनी ठेकेदार से वो क्या करता है, डील करता है, तो रेट के बारे में उसको पता होता है। तो एक रेट चल रहा है आपका अठारह रुपया, एक रेट होगा आपका बीस रुपया। तो ऑलमोस्ट जो रेट है सबसे कम कंपनी जो है वो कम ही देगी, पंद्रह रुपये स्क्वायर फीट देगी। पर ज़्यादातर हम देख लेते हैं कि पंद्रह रुपये में उसको क्या बचता है, क्या वो काम लेबर करके देती है। तो इसके पंद्रह रुपये में हम निकाल के देख लेते हैं कि यहीं से हम निकालते हैं। अगर बारह सौ पचास रुपया, बारह सौ पचास रेट ले रहा है, ठीक है, टोटल रेट, तो यहाँ पे हमारा पंद्रह रुपये पर स्क्वायर फीट है, तो पंद्रह से इसको हम डिवाइड करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे बारह, बारह सौ पचास, बारह पचास डिवाइड बाई फिफ्टीन, तो कितना हो गया हमारे पास एट्टी थ्री, मतलब एट्टी फोर स्क्वायर फीट। तो ये हमारे पास नाइन इंची की थिक वाल ले सकते हो आप, नाइन इंची वाल या फिर फोर इंची वाल। तो ये हमारे पास वाल का थिकनेस होती है, ठीक है। तो इस वाल में वाल में कोई भी एक मेजर नहीं कर सकता, थंब रूल इसका अलग होता है, बट लेकिन जो रेट होता है वो एवरेज रेट करके ही एक बिल्डर होता है वो रेट दे देता है। तो आप कंडीशन डिपेंड करता है कि आप नाइन इंच का क्या रेट लेते हो और आपका फोर इंची का वाल का क्या रेट लेते हो।
ठीक है, तो यहाँ पे हो गया चौरासी स्क्वायर फीट। बट मैं अब आपको बताता हूँ थंब रूल के बारे में। और तो एक मेसन है वो चौरासी स्क्वायर फीट तो वो करके देगा, लेकिन अगर आप साइड पे काम करवा रहे हो तो आप उससे क्या लोगे, सौ स्क्वायर फीट। अगर उससे काम कराने के लिए ले रहे हो तो सौ स्क्वायर फीट ले रहे हो, तो यहाँ पे आपका जो प्रॉफिट रहेगा बारह सिक्सटीन, तो सिक्सटीन स्क्वायर फीट। तो सिक्सटीन में आप निकाल सकते हो वही सिक्सटीन इंटू पंद्रह, तो वो प्रॉफिट आपका यहाँ से निकल के जाता है sixteen into fifteen equal to दो सौ चालीस स्क्वायर फीट, दो सौ चालीस। तो ये क्या हुआ आपका सौ स्क्वायर फीट के अंदर, मतलब दस बाई दस की वाल बनाने के लिए। बट लेकिन आपका जो ज़्यादातर कॉन्ट्रैक्टर है, जो रेट है पंद्रह रुपये में अच्छा बच रहा है आपको, इसमें ही बच जाता है। बट लेकिन थंब रूल क्या कहता है, थंब रूल हमारा ये है, थंब रूल ये है कि जो नाइन इंची वाल होती है, नाइन इंची की जो वाल होती है, जो एक मेसन होता है वो आपको करके देता है पचास स्क्वायर फीट, और अगर चार इंची की वाल है तो वो करके देता है आपको फोर्टी फाइव स्क्वायर फीट। तो फोर्टी फाइव स्क्वायर फीट आपको ये मेजन काम करके देता है, थंब रूल के अकॉर्डिंग है। तो यहाँ से आप रेट निकालेंगे, अगर अब वो दस बाई पंद्रह की वाल है तो इसमें वो आपको दस पंजे पचास, पचास स्क्वायर फीट है, तो पचास स्क्वायर फीट अगर करता है तो वो आपका लॉस है। लेकिन आपको मिस्त्री निकाल रहा है चौरासी, तो चौरासी स्क्वायर फीट आपको निकालना है ही निकालना है, एक मिस्त्री दो लेबर को। बट लेकिन पचास स्क्वायर फीट निकाला तो वो उसमें लॉस है। तो जब भी आपको शाम के टाइम में, जब भी आप काम खत्म होने के बाद Brick Masonry मेज़र करोगे, लंबाई चौड़ाई मेज़र करोगे, जैसे कि आपने दस फीट भी पाँच फीट मेज़र करा, आपने इसको एरिया निकाला, तो वो कितना हुआ दस पाँच पचास स्क्वायर फीट। बट लेकिन आपका एरिया कितना आ रहा था चौरासी स्क्वायर फीट। तो ये क्या प्रॉफिट लॉस है। तो अब आपको यहाँ पे क्या करना है कि दस बाई पाँच, मतलब एक दिन में उसने पचास स्क्वायर फीट काम कर दिया, दस बाई पचास स्क्वायर फीट। तो यहाँ पे उसने किया पचास स्क्वायर फीट काम कर दिया है। तो अब यहाँ पे आपको क्या निकालना है, रेट निकालना है। तो यहाँ पे आप रेट निकालने के लिए सिंपल वही फंडा करेंगे, बारह पचास आपका, तो यहाँ पे कितना हुआ बारह पचास, बारह पचास आपके क्या टोटल रेट आ रहा है मिस्त्री लेबर का। बट लेकिन पचास स्क्वायर फीट मिस्त्री, एक मिस्त्री है दो लेबर है, वो काम करके दे रहा है, तो रेट आपका क्या से निकला पच्चीस रुपया। तो it's mean आपका अगर आप पंद्रह लेते हो तो ये भी आपका लॉस है, अट्ठारह रुपये स्क्वायर फीट लेते हो तो ये भी आपका लॉस है, बीस रुपये स्क्वायर फीट लेते हो तो ऑलमोस्ट साइड पे ये बीस रुपये स्क्वायर फीट चल रहा है, ऑलमोस्ट कर देता है, क्योंकि जो मिस्त्री है दो लेबर आप उसको देते हो तो वो रेट इतने में करके दे देता है बीस स्क्वायर फीट के अंदर। तो यहाँ पे हम निकालेंगे बारह पाँच सौ रुपया है, तो यहाँ पे निकालते हैं बीस रुपये से, तो यहाँ पे निकल के आता है दो छः बारह, दो दो चार, तो मतलब वो सिक्सटी टू के आसपास, तो ये सिक्सटी टू स्क्वायर फीट, तो मतलब कि बासठ स्क्वायर फीट क्या एक मिस्त्री और दो लेबर काम करके नहीं दे सकते हैं बासठ स्क्वायर फीट। तो वो अपना कैलकुलेशन निकाल लीजिए कि एक दिन के अंदर जो एक मिस्त्री एक लेबर है वो कैसे कैलकुलेशन निकालता है। अगर देखिए यहाँ पे मैं बताता हूँ आपको, अगर हाइट हो जाती है, देखिए खड़ा खड़ा तो वो काफ़ी काम कर लेगा, लेकिन जब हाइट हो जाती है, जैसे कि दस फीट पहुँच जाता है, बारह फीट पहुँच जाता है, तो वहाँ पे क्या करना है, स्काफ फोल्डिंग, जैसे कि वुडन स्काफ फोल्डिंग लगाता है, या फिर इसको हिंदी में बोल सकते हो आप पैड, इसको पैड बोलते हो आप, बल्ली, बांस बल्ली से बांधते हो, उसमें भी टाइम लग जाता है। तो उससे जो टाइमिंग आपका लॉस हो रहा है तो वो Brick Masonry का भी लॉस हो रहा है, मतलब वहाँ पे भी आपका टाइम घट रहा है। तो इस मेथड से हम रेट निकाल सकते हैं कि आपको जो Brick Masonry का रेट है वो क्या पड़ जाता है। बट लेकिन जो थंब रूल है पचास स्क्वायर फीट करके दे रहा है, तो इट्स मीन आपको जो रेट पड़ेगा इस रेट के, अगर ये लेबर मिस्त्री का आपका पास रेट है तो आपको जो रेट पड़ेगा वो मिनिमम पच्चीस पर स्क्वायर फीट का रेट Brick Masonry का पड़ता है। ठीक है, तो इस तरह से आप रेट निकालो। अगर आप पंद्रह रुपये कोई आपको दे रहा है तो वो आपका बहुत ज़्यादा लॉस है। तो इस तरह से आप रोड रेट निकाल लोगे कि भाई मुझे तो इतना लॉस हो रहा है पंद्रह रुपये में या फिर अट्ठारह रुपये में या बीस रुपये में। तो इस मेथड से आप लॉस प्रॉफिट निकाल सकते हो। तो इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरी, प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में लिख देना कि मैं आपका ज़रूर वहाँ पे रिप्लाई दूंगा, या फिर कोई भी ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम होगी तो मैं रेट में निकाल कर दे दूँगा। तो प्लास्टर के बारे में मैंने एक रेट निकाला थंब रूल के बारे में प्लास्टर के लिए भी, कि प्लास्टर हम मतलब एक मिस्त्री प्लास्टर कैसे निकाल सकते हैं, लॉस प्रॉफिट वहाँ पे भी आप निकाल सकते हो। तो आई होप आपको टॉपिक क्लियर हो गया होगा। तो thanks for watching this video, बने रहे हमारे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट टेक्निकल वीडियो के साथ। Bye bye.